नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग Aided Junior high school प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए जीएस का तेरहवां practice set हल करेंगे। इसके पहले जो हम बारह practice set हल करा चुके हैं, जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, किसे बैंकों का बैंक कहा जाता है? तो चार विकल्प दिया गया है, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे ए विकल्प से हो जाएगा रिजर्व बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई को बैंकों का बैंक कहा जाता है। यह केंद्र केंद्र सरकार का बैंकर है जो कि मौद्रिक नीति का ये निर्धारण करता है। प्रश्न बनता है कि मौद्रिक नीति का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो आरबीआई के द्वारा किया जाता है, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है। और आरबीआई को जो है बैंकरों का भी बैंक कहते हैं। यह भारत में विदेशी विनिमय संचय का रख रखाव भी करता है। दूसरा प्रश्न है, ऋग्वेद में अघन्या का प्रयोग हुआ है किसके लिए? तो यहाँ पे बी ऑप्शन से हो जाएगा गाय के लिए। वैदिक काल में गाय को अघन्या कहा जाता था, यानी कि न मारे जाने योग्य। और गाय की हत्या अथवा उसे घायल करने वाले व्यक्ति को मृत्युदंड तथा देश निकाला की व्यवस्था वेदों में की गई थी। और तीसरा प्रश्न है, बुद्ध कौशाम्बी किसके राज्यकाल में आए थे? तो यहाँ आपका बी ऑप्शन से हो जाएगा उदयन। महात्मा बुद्ध वत्सराज उदयन के काल में कौशाम्बी आए थे और वहाँ उन्होंने नवा विश्राम किया। उदयन ने पिंडोला भारद्वाज के प्रभाव से बौद्ध बनने के बाद घोषिताराम विहार भिक्षु संघ को दान किया था। और एक पूछा जाता है प्रश्न कि कौशाम्बी जो है कौन सा स्थान जो जैन एवं बौद्ध दोनों से संबंधित है, तो वह कौशाम्बी याद रखिएगा। चौथा प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से किस चिश्ती संत को चिराग ए दिल्ली कहा जाता है? तो ये है नसीरुद्दीन। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। शेख नसीरुद्दीन महमूद ये शेख निजामुद्दीन औलिया के प्रमुख शिष्य थे और ये अपनी पदवी चिराग ए दिल्ली अर्थात दिल्ली के चिराग के नाम से अधिक प्रसिद्ध हुए थे। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका मकबरा भारत से बाहर स्थित है? तो यहाँ डी विकल्प से हो जाएगा जहांगीर का। जहांगीर का मकबरा यह भारत के बाहर, यह लाहौर में, लाहौर पाकिस्तान में जो है रावी नदी के किनारे शाहदरा नामक स्थान पर स्थित है। जहांगीर की मृत्यु 1627 ईस्वी में हुई थी और जहांगीर का मकबरा नूर जहां ने बनवाया था। छठवां क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश पवित्र पुस्तक है किसकी?
तो यहाँ पे ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा आर्य समाज की। सत्यार्थ प्रकाश ये आर्य समाज का प्रमुख ग्रंथ है जो कि स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा हिंदी भाषा में लिखा गया है। यह अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में पहली बार प्रकाशित किया गया था और वेदों की ओर लौटो का नारा जो दिया गया था स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा दिया गया था। सातवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थीं? तो वो हैं Shrimati Annie Besant. B option यहाँ पे सही हो जाए। कांग्रेस के बत्तीसवें अधिवेशन का आयोजन जो है वो दिसंबर 1917 को कलकत्ता में हुआ था। इसमें एनी बेसेंट को कांग्रेस का प्रथम महिला अध्यक्ष चुना गया था। जबकि पूछा जाता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, तब सरोजिनी नायडू हो जाता है यहाँ। ये 1925 में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष चुनी गई थी। आठवां प्रश्न आपका, उस भारतीय का क्या नाम था जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो यहाँ पे ए ऑप्शन से हो जाएगा B R Ambedkar. Doctor Bhimrao Ambedkar तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिए थे और प्रथम गोलमेज सम्मेलन ये आपका 1930 में लंदन में आयोजित किया गया था। दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 में आयोजित किया गया था और जो है तीसरा गोलमेज सम्मेलन 1932 में। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने भाग लिया था। याद रखिएगा, पूछा जाता है प्रश्न कि महात्मा गांधी ने कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, तो दूसरे गोलमेज सम्मेलन 1931 में। नौवां प्रश्न है, स्प्रिंगिंग टाइगर पुस्तक जीवनी है किसकी? तो बी ऑप्शन से हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस की। स्प्रिंगिंग टाइगर ये ह्यूटोए की पुस्तक है। यह पुस्तक सुभाष चंद्र बोस के जीवन वृत्त पर जो है आधारित है। दोस्तों, यदि आप यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस exam की तैयारी करना चाहते हैं और आप यदि एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं और एग्जाम को आप क्रैक कर सकते हैं। आपको बता दें कि अनअकैडमी पर स्कॉलरशिप टेस्ट कराया जाता है ये हर संडे को दोपहर एक बजे। तो आप लोग जो है इस टेस्ट में जो है पार्टिसिपेट जरूर कीजिएगा। ये बिल्कुल जो है फ्री में टेस्ट कराया जाता है और शाम को जो है सात बजे इसका एनालिसिस भी कराया जाता है। तो इस टेस्ट को आप लोग ज्वाइन जरूर कीजिएगा। उसके बाद अनअकैडमी प्लस फीचर्स जो है देख सकते हैं आप, अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो इतने सारे फीचर्स जो है आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। कंप्लीट एग्जाम प्रिपरेशन है इसमें, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन है, प्री टेस्ट सीरीज है, वीकली मॉक टेस्ट, ये सभी जो है आपको मिलेंगे। बैच कोर्सेज जो अवेलेबल हैं अभी अनअकैडमी पर, लक्ष्य UPPSC upper subordinate foundation batch course ये आपका इकतीस मार्च से शुरू हो रहा है ये जो है, और तीस जनवरी 2022 को ये कोर्स जो है आपका कंप्लीट करा दिया जाएगा। उसके बाद लक्ष्य यूपीपीएससी 2022 ये बारह month prelims plus mains batch course दोनों है, ये आपका फर्स्ट अप्रैल से जो है शुरू हो रहा है। तो जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं यूपीपीएससी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा आपको जो है पढ़ाया जाएगा। फास्ट ट्रैक रिवीजन बैच है सिक्सटी डेज का, ये आपका UPPSC prelims GS batch के लिए है। ये सेकेंड अप्रैल को स्टार्ट हो रहा है और छः जून को ये बैच जो है आपका समाप्त हो जाएगा। उसके बाद है फास्ट ट्रैक रिवीजन, ये आपका सी सेट के लिए है, सिक्सटी डेज का बैच। तो यह भी आपका सेकेंड अप्रैल से शुरू हो रहा है और तीस मई को ये बैच जो है आपका कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं, आप यदि जीएस का ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं, सी सेट के लिए भी ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको बता दें कि यदि आप हमारा रेफरल कोड यूज करेंगे exam learner E X A M L E A R N E R, तो आपको जो है टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। यदि आप वन मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ बारह सौ साठ रुपये पे करना है। उसके बाद थ्री मंथ का है इकतीस सौ पचास, सिक्स मंथ का है पाँच हज़ार चालीस, बारह मंथ का छः हज़ार तीन सौ और चौबीस मंथ यानी दो साल का सब्सक्रिप्शन यदि आप लेते हैं तो आपको सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये पे करना है। तो आप सब्सक्रिप्शन लेते समय हमारा referral code exam learner use जरूर कीजिएगा, जिससे आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे आपका ए विकल्प सही हो जाएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नौ दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी, जबकि 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को निर्विरोध संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में जो है निर्वाचित किया था। तो ऑप्शन में जो है यहाँ पे सच्चिदानंद सिन्हा नहीं दिया गया है, तो संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष जो है अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अस्थायी अध्यक्ष जो थे वह डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। ग्यारहवां प्रश्न है, बधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने पारित किया था कब? तो 1976 में पारित किया गया था। बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। यहाँ पे बधुआ मजदूर यानी कि उन्मूलन अधिनियम संसद ने वर्ष 1976 में पारित किया था, जिसका उद्देश्य केवल बधुआ श्रमिकों को मुक्त करना ही नहीं अपितु उनके पुनर्वास की व्यवस्था भी करना है, और यह आपका अनुच्छेद 23 के परिप्रेक्ष्य में वर्णित है। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी समझा जाता है? तो ये है महान्यायवादी, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। संविधान के अनुच्छेद 76 में भारत सरकार को कानूनी मामलों में परामर्श देने के लिए राष्ट्रपति अटार्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी की नियुक्ति करता है और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता रखने वाले किसी व्यक्ति को अटार्नी जनरल नियुक्त किया जा सकता है। यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी है और राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना ये पद धारण करता है। तेरहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक सदन का अध्यक्ष एक गैर सदस्य होता है?
तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, राज्यसभा। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष उपराष्ट्रपति होता है और वह राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, परंतु उसका निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के द्वारा होता है। संविधान के अनुच्छेद नवासी एक एवं चौंसठ में जो है वह राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, वैसा वर्णन है। चौदहवां प्रश्न है, राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंध है किससे? तो यह पंचवर्षीय योजनाओं के अनुमोदन से। पंचवर्षीय योजनाओं के निर्माण में राज्यों की भागीदारी सुनिश्चित करने हेतु राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था और राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है तथा सभी राज्यों के मुख्यमंत्री इसके सदस्य हैं। योजना आयोग का सचिव इसका भी जो है पदेन सचिव होता है। लेकिन आपको पता होगा योजना आयोग का नाम बदल करके अब जो है नीति आयोग कर दिया गया है। पंद्रहवां प्रश्न है, जिस समिति की अनुशंसा पर देश में पंचायती राज लागू किया गया उसके प्रमुख थे? तो बलवंत राय मेहता, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बलवंत राय मेहता समिति का गठन पंचायती राज व्यवस्था को मजबूती प्रदान करने के लिए हुआ था और इस समिति ने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तावन में सौंपी, जिसकी अनुशंसा पर भारत में पंचायती राज का शुभारंभ किया गया और सर्वप्रथम राजस्थान के नागौर जिले में इस व्यवस्था का शुरुआत हुआ था। तो पूछा गया प्रश्न कि पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस राज्य में हुई? तो राजस्थान और राजस्थान के नागौर जिले से शुरुआत हुई थी। सोलहवां प्रश्न है, डूरंड लाइन किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती थी? तो भारत और अफगानिस्तान, ये ऑप्शन यहाँ से हो जाएगा। भारत एवं पाकिस्तान के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्धारण रेडक्लिफ रेखा के द्वारा किया गया है और डूरंड रेखा ये भारत एवं अफगानिस्तान के मध्य और मैकमोहन रेखा भारत एवं चीन के मध्य सीमा निर्धारित करती है। सत्रहवां क्वेश्चन है, देश के किस राज्य का हिस्सा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी कि एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन में सम्मिलित नहीं है? तो हिमाचल प्रदेश हो जाएगा यहाँ पे डी ऑप्शन। दिल्ली हो गया, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान राज्य का जो है हिस्सा ये एनसीआर में शामिल है। अठारहवां क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में से कौन सी सबसे लंबी नदी है? तो यह है गोदावरी, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। गोदावरी की लंबाई जो है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है और ये जो है भारत की दूसरी यानी कि गंगा के बाद दूसरी सबसे लंबी नदी है। ये प्रायद्वीपीय नदी है और भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है। आपको पता होगा पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर गंगा की टोटल लंबाई है।
उन्नीसवां क्वेश्चन आपका, राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र स्थित है कहाँ पे? तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन ए त्रिची में। राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र त्रिची ये तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में स्थापित किया गया है। बीसवां प्रश्न, झरिया कोयला क्षेत्र निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अवस्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी झारखंड में। झरिया कोयला क्षेत्र झारखंड के धनबाद जिले में स्थित है। देश के अधिकांश कोकिंग कोयला का भंडार यहीं पर स्थित स्थित है। और इक्कीसवां क्वेश्चन है, प्रत्येक क्रिया के लिए एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यह नियम दिया था किसने? तो न्यूटन के द्वारा दिया गया था। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे, यानी कि एक समान होगा? तो यहाँ पे ए ऑप्शन से हो जाएगा माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड। एक ऐसा ताप है जो कि डिग्री सेंटीग्रेड तथा डिग्री फारेनहाइट में समान होता है। तेईसवां प्रश्न है, शुष्क बर्फ होता है? तो यह आपका ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। चौबीसवां प्रश्न है, निम्न में से आलू का कौन सा भाग खाने योग्य होता है? तो यहाँ ए ऑप्शन सही हो जाएगा आपका तना। आलू का खाने वाला भाग जो है कंद, जो कि रूपांतरित तना होता हुआ। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू का कारक है? तो यहाँ ए ऑप्शन से हो जाएगा आपका H five N one. Bird flu avian influenza नामक ये रोग का प्रचलित नाम है, जो कि एच फाइव एन वन नामक वायरस के कारण होता है और यह एक संक्रामक रोग है और मुख्यतः पक्षियों को प्रभावित करता है। छब्बीसवां प्रश्न है, पृथ्वी का सर्वाधिक बृहद पारिस्थितिक तंत्र निम्नलिखित में से कौन है? तो यहाँ पे डी ऑप्शन से हो जाएगा जैवमंडल। जैवमंडल मिट्टी, शैल तथा जल वायु की पतली परत है जो पृथ्वी के चतुर्दिक आवरण मंडल के रूप में यह व्याप्त है और सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र है जिसके साथ जीवित जीव संबंधित हैं और यह मंडल जीवों का भरण पोषण भी करता है। सत्ताईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित नगरों में से किसमें Indian Institute of Ecology and Environment स्थित है? तो यह नई दिल्ली में स्थित है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। Indian Institute of Ecology and Environment ये नई दिल्ली में स्थित है। इसकी स्थापना जो हुई थी 1980 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित टायलर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो ये दिया जाता है पर्यावरण सुरक्षा के लिए। टायलर पुरस्कार पर्यावरण सुरक्षा एवं पारिस्थितिकी क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। वर्ष 2020 का यह पुरस्कार पवन सुखदेव, जो कि भारत के हैं, एवं ग्रेटचेन सी डेली, ये महिला हैं, इनको जो है दिया गया है।
उनतीसवां प्रश्न है, जैव विविधता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र हॉटस्पॉट माना जाता है? तो यहाँ पे बी ऑप्शन से हो जाएगा पूर्वी हिमालय। जैव विविधता के संदर्भ में जैव विविधता हॉटस्पॉट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग नॉर्मन मायर्स, नाम इनका याद रखिएगा, नॉर्मन मायर्स ने 1988 में किया था। और जैव विविधता हॉटस्पॉट ऐसे स्थान को कहा जाता है जहाँ पर जातियों की पर्याप्तता तथा स्थानीय जातियों की अधिकता पाई जाती है, लेकिन साथ ही इन जीव जातियों के अस्तित्व पर निरंतर संकट बना हुआ है। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, पूर्वी हिमालय। पश्चिमी घाट भी है तो ऑप्शन में, जबकि पश्चिमी घाट नहीं दिया गया है, पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट ये दोनों जो है हॉटस्पॉट हैं। तीसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय कृषि की निम्न उत्पादकता का कारण नहीं है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, सहकारी कृषि। अगला क्वेश्चन है, भारत में गरीबी का स्तर निर्धारित होता है? तो ये बताया भी जा चुका है आपको पहले भी, सी ऑप्शन सही हो जाएगा, घरेलू उपभोक्ता के व्यय के आधार पर। और बत्तीसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान पर एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थित है? तो यह नरौरा में है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में एकमात्र परमाणु ऊर्जा यानी कि नाभिकीय ऊर्जा केंद्र नरौरा बुलंदशहर में स्थापित है। इसकी पहली इकाई का वाणिज्यिक प्रचालन एक जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को और दूसरी इकाई का जो शुरुआत उन्नीस सौ बानवे को हुआ और प्रत्येक इकाई की क्षमता जो है 220 मेगावाट है। तैंतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ दिया गया शहर और दूसरी तरफ उनकी विशेषता, तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं सी ऑप्शन में झांसी दिया गया है आपका औद्योगिक केंद्र। तो वाराणसी जो है ये आपका संस्कृति एवं धर्म से संबंधित शहर है। लखनऊ ये आपका उत्तर प्रदेश की राजधानी है। मुरादाबाद जो है पीतल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, जबकि झांसी एक औद्योगिक केंद्र के रूप में प्रसिद्ध नहीं है। तो यहाँ पे जो है आपका सी ऑप्शन क्या है, सुमेलित नहीं है। चौंतीसवां प्रश्न है, किसे प्लास्टिक मनी कहा जाता है? तो ये क्रेडिट कार्ड को, बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाए। प्लास्टिक मनी नगद या मुद्रा एक का एक विकल्प है जिसकी सहायता से वस्तुओं एवं सेवाओं की खरीदारी की जाती है। प्लास्टिक मनी के उदाहरण क्रेडिट कार्ड हो जाएगा, debit card, smart card, ATM, ये सभी जो प्लास्टिक मनी के जो है उदाहरण है। और प्लास्टिक मनी का सर्वप्रथम प्रयोगकर्ता देश जो है वह ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया।
पैंतीसवां प्रश्न है, निम्नांकित में कौन सा कीट वर्ग नहीं है? तो इसमें मकड़ी ये कीट वर्ग की श्रेणी में नहीं आता है, क्योंकि इसमें जो है आठ पैर पाए जाते हैं मकड़ियों में मकड़ियों में और खटमल हो गया, घरेलू मक्खी, मच्छर, इनमें जो है छः पैर पाए जाते हैं। ये कीट वर्ग की श्रेणी में आते हैं, मकड़ी जो है कीट वर्ग की श्रेणी में नहीं आता है। छत्तीसवां प्रश्न आपका, भूपर्पटी में बहुतायत से पाया जाने वाला रासायनिक तत्व कौन सा है? तो यहाँ पे आपका ये ऑप्शन से हो जाएगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन ये आपका भूपर्पटी में पूछा गया है, बहुतायत में पाया जाने वाला, ये छियालीस दशमलव सात एक प्रतिशत के करीब पाया जाता है ऑक्सीजन। उसके बाद जो है सिलिकॉन पाया जाता है, silicon twenty seven point six nine percent पाया जाता है। उसके बाद एल्यूमिनियम पाया जाता है, ये आपका eight point zero seven percent. फिर जो है आपका लोहा पाया जाता है five point zero five percent के करीब। तो सर्वाधिक जो है ऑक्सीजन पाया जाता है भूपर्पटी में। सैंतीसवां प्रश्न है, दिसंबर 2020 में प्रसार भारती के सीईओ शशि शेखर वेमपति को किस प्रमुख ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का उपाध्यक्ष चुना गया है? तो बी ऑप्शन यहाँ से हो जाएगा एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन यानी कि ए बी यू के। और अड़तीसवां प्रश्न है, अठारह दिसंबर 2020 को एशियाई विकास बैंक यानी कि ए डी बी और भारत सरकार ने उत्तर प्रदेश में उपभोक्ताओं को विश्वसनीय विद्युत आपूर्ति प्रदान करने के उद्देश्य से दृष्टिगत ग्रामीण बिजली वितरण नेटवर्क में सुधार करने हेतु कितनी राशि के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? तो 300 मिलियन डॉलर। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। 18 दिसंबर 2020 को एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी और भारत सरकार ने उत्तर प्रदेश में उपभोक्ताओं को विश्वसनीय विद्युत आपूर्ति प्रदान करने के उद्देश्य से ग्रामीण बिजली वितरण नेटवर्क में सुधार करने हेतु 300 मिलियन डॉलर राशि के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं। उनतालीसवां प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये बताया भी जा चुका है आप लोगों को पहले, 18 दिसंबर को। 18 दिसंबर दो हज़ार अठारह दिसंबर 2020 को जो है संपूर्ण विश्व में अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस यानी कि इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे मनाया गया। और वर्ष 2020 में इस दिवस का मुख्य विषय जो था रिमेनिंग ह्यूमन मोबिलिटी, इसका जो है थीम रहा है। चालीसवां प्रश्न है, सत्रह दिसंबर 2020 को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो ने किस ध्रुवीय प्रक्षेपण यान से नए संचार उपग्रह C M S zero one का सफल प्रक्षेपण किया है? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, P S L V C fifty का। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को और इसका हेडक्वार्टर जो है बेंगलुरु में है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष जो हैं डॉक्टर के सिवन इसके अध्यक्ष हैं। इकतालीसवां प्रश्न है, सत्रह दिसंबर 2020 को प्रतिस्पर्धी खेल के रूप में योगासन को औपचारिक मान्यता प्रदान करने की घोषणा की गई। इस संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है?
तो यहाँ आप देख सकते हैं सी ऑप्शन, वर्ष 2022 की शुरुआत में पायलट योगासन प्रतियोगिता नेशनल इंडिविजुअल योगासन स्पोर्ट चैंपियनशिप यानी कि वर्चुअल मोड के नाम से आयोजित होगी, ये आपका सही नहीं है। 17 दिसंबर 2020 को आयुष मंत्रालय और युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में योगासन को एक प्रतिस्पर्धी खेल के रूप में औपचारिक मान्यता देने की घोषणा की। योगासन को प्रतिस्पर्धी खेल के रूप में मान्यता प्रदान करने का फैसला योग क्षेत्र के हितधारकों के साथ तीन से चार वर्ष के व्यापक विचार विमर्श के बाद किया गया। सरकार की योजना योगासन को खेलो इंडिया और यूनिवर्सिटी गेम्स में एक खेल के रूप में शामिल करने की है और इसे राष्ट्रीय खेलों का भी हिस्सा भी बनाया जाएगा। और योगासन के खेल की प्रतियोगिता के लिए चार स्पर्धाओं और सात श्रेणियों में इक्यावन पदक प्रस्तावित किए जा सकते हैं। केवल इसमें सी ऑप्शन आपका वो सही नहीं है, बाकी सभी सही हैं। बयालीसवां प्रश्न है, पंद्रह दिसंबर 2020 को विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक बोर्ड ने भारत की सतत विकास पहलों का समर्थन करने हेतु लगभग कितनी राशि चार विकास परियोजनाओं को मंजूरी प्रदान की है? तो 800 मिलियन डॉलर की। तैंतालीसवां प्रश्न है, पंद्रह दिसंबर 2020 को किस राज्य में ग्रामीण क्षेत्रों, संपत्ति और भूमि संबंधी विवादों को रोकने हेतु वरासत यानी कि प्राकृतिक उत्तराधिकार अभियान शुरू किया है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। पंद्रह दिसंबर 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति और भूमि संबंधी विवादों को रोकने के लिए वरासत यानी कि प्राकृतिक उत्तराधिकार अभियान की शुरुआत की है। चौवालीसवां प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। जीवाश्म विज्ञान का संबंध जीवाश्म में है तो कपाल विज्ञान का संबंध किससे होगा? तो खोपड़ी से हो जाएगा। जिस प्रकार जीवाश्म विज्ञान में जीवाश्म संबंधी अध्ययन किया जाता है, उसी प्रकार कपाल विज्ञान में खोपड़ी का अध्ययन किया जाता है। पैंतालीसवां प्रश्न है, यदि I M P L O R E को किसी कोड में G K N J M P C लिखा जाता है तो एच यू बी को उसी कोड में क्या लिखा जाएगा? तो आप देख सकते हैं आई को कोड किया गया है यहाँ जी के रूप में, तो जी एच आई होता है, यानी कि आई में दो माइनस किया गया है। एम को कोड किया गया है के, तो के एल एम होता है, यहाँ भी दो माइनस किया गया है। पी को कोड किया गया है एन में, एन ओ पी, यहाँ भी दो माइनस हो रहा है। इस तरह एल को कोड किया गया है यहाँ पे जे में, जे के एल, यहाँ भी दो माइनस। इसी तरह आप देख सकते हैं सभी में दो दो माइनस किया गया है। तो आपको जो है हब में भी, हब को जो कोड करेंगे तो इसमें भी आप दो दो माइनस करेंगे, तो एच में यदि आप दो माइनस करेंगे तो आपका हो जाएगा एफ होगा यहाँ। फिर यू के दो पहले आप लिखेंगे तो हो जाएगा आपका एस, फिर जो है बी के दो पहले लिखेंगे तो आपका हो जाएगा यहाँ जेड, तो एफ एफ एस जेड यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। छियालीसवां प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द युग्मों को चुनिए। तो चार ऑप्शन है, इसमें आपको भिन्न बताना है कौन सा है।
तो अस्तबल, यहाँ बी ऑप्शन जो है, मकान, झोपड़ी, कुटिया, ये मनुष्य को रहने के लिए बनाया जाता है, जबकि अस्तबल ये घोड़ों के रहने के लिए बनाया जाता है। तो बी ऑप्शन इसलिए आपका भिन्न हो जाएगा। सैंतालीसवां प्रश्न है आपका R H Y T H M I C को Q G X S G L H B के रूप में लिखा जाता है, तो म्यूजिक को उसी कोड में कैसे लिखा जाएगा? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आर को कोड किया गया क्यू में, तो क्यू पहले आता है फिर आर आता है, यहाँ माइनस वन हो रहा है। एच फिर को जी कोड किया गया, यहाँ भी माइनस वन हो रहा है। वाई को एक्स कोड किया गया, यहाँ भी माइनस वन। टी को एस कोड किया गया, यहाँ भी माइनस वन। एच को जी कोड किया गया, यहाँ भी माइनस वन। आप सभी में देख सकते हैं कि माइनस वन जो है आपको घटाया गया है सभी में। तो म्यूजिक को, म्यूजिक को भी जो उसी तरह कोड कर लेना है, यम के पहले जस्ट क्या आएगा तो आपका आ जाएगा यहाँ पे यल। फिर जो है यू को कोड करेंगे माइनस वन, यू के पहले माइनस वन लिखेंगे तो टी हो जाएगा। एस के पहले क्या आता है, आर आता है, उसके बाद आई के पहले क्या आता है तो एच आता है, और सी के पहले बी आता है। तो आंसर जो हो जाएगा आपका यहाँ पे बी ऑप्शन से हो जाएगा कि L T R H B. अड़तालीसवां प्रश्न है, यदि एक जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को मंगलवार था तो उसी वर्ष में किस महीने का पहला दिन मंगलवार होगा? तो सबसे पहले हम जनवरी, एक जनवरी से लेकर के जो ऑप्शन में दिया गया महीने, सभी में एक एक करके जो है हम टोटल दिनों को काउंट करेंगे और सात से डिवाइड करेंगे। तो सात से यदि डिवाइड हो गया तो आपका जो है वो सेम डे होगा उसी महीने में, यदि डिवाइड नहीं होता है तो सेम डे नहीं होगा। तो चलिए चेक करते हैं। सबसे पहले बी ऑप्शन हम चेक करते हैं, अक्टूबर। तो एक जनवरी से लेकर के अक्टूबर तक के टोटल दिनों को काउंट करेंगे हम, तो जनवरी कितने दिन का महीना होता है? तो जनवरी इकतीस का होता है, फरवरी अट्ठाईस हो जाएगा, मार्च जो है आपका इकतीस, अप्रैल तीस, मई इकतीस, जून तीस, जुलाई इकतीस, अगस्त इकतीस, सितंबर तीस और अक्टूबर का पहला महीना, अक्टूबर पहला। तो टोटल हम इसे अब जोड़ेंगे तो हो जाएगा टू सेवेंटी फोर। तो पूछ रहा है कि महीने का पहला दिन जो है कब, मंगलवार होगा किस महीने में? तो क्योंकि पहला दिन पूछ रहा है तो पहला हम माइनस कर देंगे। तो दो सौ चौहत्तर में एक माइनस जब करेंगे तो हो जाएगा दो सौ तिहत्तर। अब इसे हम सात से डिवाइड करेंगे तो सात त्रिक इक्कीस, छः बचा तिरसठ हो गया, सात नौ तिरसठ, यानी ये टोटल जो है आपका क्या हो जा रहा है, डिवाइड हो जा रहा है। तो अक्टूबर यहाँ आपका जो है बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि अक्टूबर महीने का पहला दिन जो है वह मंगलवार होगा। यदि ये डिवाइड नहीं होता, यानी शेष यदि बचता इसमें, तो ये आपका सेम डे नहीं होता, यानी कि मंगलवार नहीं होता। तो यहाँ बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, अक्टूबर का महीना।
उनचासवां प्रश्न है, वक्तव्य है शिक्षक शिक्षण में अभ्यास और भावात्मक लगाव के महत्व को अपने अनुभव से अच्छी तरह समझते हैं। निष्कर्ष पहला है, शिक्षण में भावात्मक लगाव अभ्यास के बराबर महत्वपूर्ण नहीं है। दूसरा है निष्कर्ष, शिक्षक शिक्षण में अभ्यास की आवश्यकता को समझते हैं। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा विकल्प सही होगा। तो यहाँ डी ऑप्शन से हो जाएगा कि केवल निष्कर्ष दो जो है निकलता है। शिक्षक शिक्षण में अभ्यास एवं भावात्मक लगाव को अपने अनुभव से अच्छी तरह समझते हैं। इसका निष्कर्ष यह है कि शिक्षक शिक्षण में अभ्यास की आवश्यकता को वह समझते हैं। तो केवल दूसरा ही निष्कर्ष यहाँ क्या होगा, सही है। अंतिम प्रश्न है, दो वर्षीय महात्मा गांधी नेशनल फेलोशिप 2021 से 23 किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? तो ये कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। इसे पूरे भारत के 660 से अधिक जिलों में राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर जो है रोल आउट किया जाएगा। तो याद रखिएगा ये कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है। तो दोस्तों जो है ये था आपका Aided Junior high school प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए जीएस का तेरहवां practice set. इसके पहले जो है बारह practice set हल कराए जा चुके हैं। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ से देख सकते हैं। तो वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।